पीता बेटी की दिल छू लेने वाली छोटी कहानी दोस्तो एक दिन एक लड़की ने अपने पीता से पूछा पापा क्या आप कभी मेरी वजह से रोए हैं उसके ऐसा पूछने का कारण ये था कि उसने कभी भी अपने पीता को रोते हुए नहीं देखा था इस सवाल के जवाब में पीता ने कहा हाँ एक बार ऐसा कुछ हुआ था जब तुम्हारी वजह से मैं रोया था यह सुनकर लड़की उस बात को जानने के लिए उस्षूख हो गई कि आखिन वह क्या बात थी जिसने उसके पीता को रुड़ा दिया था इस उस्षूख को सान करने के लिए पीता वह किसा सुनाने लगा बात उस समय है जब तुम आठ माह की थी एक दिन मैंने तुम्हारे सामने तीन चीजे रखी एक पेन एक सिक्का और एक खिलावना मैं यह जानना चाहता था कि तुम उन चीजों में से क्या उठाओगी उनमें पेन बुद्धिमता का प्रतिक था सिक्का धन का और खिलावना मनोरंजन का प्रतिक था मैं यह सब बस एक जिग्यासा के कारब कर रहा था मेरे लिए यह जानना बहुत रोचक था कि मेरी बेटी के लिए आगे जाकर क्या सबसे अधिक मायने रखेगा मैं तुम्हारे सामने बैटका बेसबड़ी से तुम्हारे अगले कदम का इंतजार कर रहा था मैंने देखा कि कुछ देर बैटका तुम उन चीजों को देखती रही फिर घुटने के बल पर चलते हुए उनकी और बढ़ी जब मैंने तुम्हें आगे बढ़ते हुए देखा तो मेरी धड़कने मानों रुख सी गई लेकिन अगले ही पर तुमने उन सभी चीजों को अपने हांस से एक तरफ हटा दिया और आगे बढ़कर मेरी गोद में चली आई बस यहीं वो पर था जब मेरा दिल भर आया था और तुम्हारी वजह से मैं रोपड़ा था यह किस्सा सुनकर लड़की की आँखों में हांसु आ गए